दोस्तों ये जो टीवी आप लोग देख रहे हैं, इस टीवी के अंदर रेनबो हो चुका है, यानी पिक्चर इसका देखिए, पिक्चर जो है इसका रेनबो हो चुका है, यानी जिसको रामधनु बोलते हैं, सात रंग का। तो ऐसा अगर प्रॉब्लम हो जाए तो आपको कौन सा सेक्शन ढूंढना पड़ेगा, यानी फॉल्ट कहाँ से हो रहा है, यह नॉलेज आपका होना बहुत ज़रूरी है। तो देख सकते हैं इसका सर्किट जो है टोटली इसका चाइना सर्किट है और टीवी का नाम है ऑस्कर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे फर्स्ट टाइम आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा, ये जो रेनबो यानी रामधनु जो पिक्चर हो चुके हैं, यानी कोई भी पिक्चर नहीं है, स्क्रीन पे रामधनु होके हैं। इस सिचुएशन में ऐसी कंडीशन अगर हो जाए टीवी का, तो कभी भी आपको ज़्यादा टाइम तक लाइन नहीं दे के रखना है। अगर ज़्यादा टाइम तक आप लाइन दे के रखेंगे सेट पे, तो आपका जो योक कॉयल है वो वहाँ से कट जाएगा, यानी पिक्चर ट्यूब गल के हट जाएगा, यानी टूट जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को इस बात को ध्यान रखना पड़ेगा। और जो वोल्टेज अगर आप मेजर करने जाएंगे तो वर्टिकल का जो यानी योक कॉयल का जो वायर है, उस वायर को टोटली खोल देना है, यानी सॉकेट को खोल देना है, योक कॉयल का पीसीबी से अलग कर देना है। उसके बाद आप लोगों को काम क्या करना है, वोल्टेज मेजर करना है। तो कहाँ पे कितना वोल्टेज आप लोगों को मेजर करना चाहिए, यानी किस की वजह से ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, यानी कहाँ पे कितना वोल्टेज मिस मिस हो रहा है और कौन सी कंपोनेंट्स ख़राब है जिसके लिए ये जो रेनबो प्रॉब्लम हो रहा है। तो देखिए फर्स्ट टाइम चेक कर लेना है, 110 की लाइन तो बिल्कुल चेक करना है। तो यहाँ पे देखिए सारे वोल्टेज मैं चेक कर लेता हूँ, वर्टिकल सेक्शन का, रेगुलेट सेक्शन का और ड्राइवर सेक्शन का सारे वोल्टेज। तो देखिए यहाँ पे साउंड सेक्शन सब वोल्टेज ओके हैं, ओके। तो इसको छोड़ देते हैं। आप डायरेक्टली आपको जहाँ पे जाना है वो है वर्टिकल आईसी का वोल्टेज। तो देखिए वर्टिकल आईसी का तीनों वोल्टेज आपको चेक करना है, तीनों सप्लाई वोल्टेज यानी नेगेटिव और पॉजिटिव। उसके बाद यहाँ पे 5.3 वोल्ट आ रहे हैं इस पिन में, और इस पिन में आ रहे हैं माइनस चौदह वोल्ट, चौदह पॉइंट नाइन वोल्ट, ओके। यहाँ पे जीरो पॉइंट एट वोल्ट आ रहे हैं इस पिन में, लेकिन सबसे इधर जो नीचे वाला पिन है यहाँ पे माइनस चौदह पॉइंट नाइन वोल्ट। लेकिन इस पिन में देखिए फाइव पॉइंट कितना आ, कितना वोल्टेज हो रहा है, फाइव पॉइंट नाइन तक वोल्टेज दिख रहा है। चौदह पॉइंट नाइन माइनस वोल्टेज सही है, थोड़ा सा कमेगा, लेकिन यहाँ पे फाइव वोल्ट दिख रहा है देखिए इस पिन में, लेकिन यहाँ पे इतना वोल्टेज नहीं दिखेगा। यहाँ पे जो फाइव फाइव वोल्ट दिख रहा है, फाइव वोल्ट नहीं दिखेगा।
तो अब क्या करना है, इस जो कंडीशन है इसकी वजह से रेनबो हो रहा है। तो देखिए इस पे जो वर्टिकल आईसी है, वर्टिकल आईसी को चेंज कर दिया था मैं पहले, वर्टिकल आईसी का प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि कभी-कभी वर्टिकल आईसी की वजह से भी ऐसा होता है। लेकिन देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मैं जब मेजर करने जा रहा हूँ, ट्रैक करना पड़ेगा आपको कि लाइन किधर से कहाँ जा रहा है। तो देखिए इस जगह पे वोल्टेज नहीं दिख रहा है, लेकिन इस जगह पे वोल्टेज 5 वोल्ट, 5.7 वोल्ट, 8 वोल्ट दिख रहा है। हालांकि इस लाइन पे यानी यहाँ से और ये जो रास्ता है इस कंडीशन में कोई भी कंपोनेंट्स नहीं है, सिर्फ लाइन है। यानी लाइन होने के बाद भी वोल्टेज जो है रेजिस्टेंस के इस पार में नहीं दिख रहा है और यही वोल्टेज जाता है ये कॉइल में। तो देखिए यहाँ पे जो यहाँ से यहाँ तक यानी रेजिस्टेंस देखिए यहाँ से यहाँ से वोल्टेज निकल रहा है 5 वोल्टेज, और यहाँ से निकल कर एक ही लाइन है, हालांकि एक ही लाइन है, कोई भी कंपोनेंट्स नहीं लगा है, फिर भी यहाँ पे वोल्टेज मिल रहा है लेकिन इस जगह पे वोल्टेज नहीं मिल रहा है। तो ये जो यहाँ पे जो लाइन यानी वोल्टेज जाने का सिलसिला है कहीं पे भी रुकावट हो रहा है। तो देखेंगे आखिर इस थोड़ी सी जगह पे आ, कोई भी रेजिस्टेंस ना कोई भी जंपर है, सिर्फ लाइन है, उसके बावजूद भी यहाँ पे वोल्टेज नहीं पास हो रहे हैं। तो यहाँ पे चेक करना पड़ेगा, मल्टीमीटर का क्वांटिटी रेंज पे सिलेक्ट करना पड़ेगा और सिलेक्ट करने के बाद यानी बीप रेंज पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे क्वांटिटी मेजर करना पड़ेगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे कोई भी क्वांटिटी नहीं दिख रहा है, यानी लाइन डिस्कनेक्ट बता रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं लाइन डिस्कनेक्ट बताने का मतलब क्या है। क्या लाइन डैम्पिंग हो चुका है जिसके कारण से लाइन अंदर से इंटरनली छोड़ दिया है कनेक्शन? तो देखेंगे, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं और आप लोगों को पूरा जो यानी लाइन है उसको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिएगा तो मालूम चलेगा, यानी देख पाएंगे आप लोग यहाँ पे जो लाइन जा रहा है। थोड़ा सा मैं आपको जूम करके थोड़ा सा भी कैमरा पास में लेके जाता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छा से दिख जाए। देखिए इस जगह पे फॉलो कीजिए, इस जगह पे क्या हुआ है, लाइन क्रैक हो चुके हैं, यानी बोर्ड थोड़ा सा यहाँ पे क्रैक हो चुके हैं, जिसके कारण से लाइन नहीं यानी वोल्टेज नहीं पास हो रहा है। तो इस जगह को थोड़ा सा आपको क्या करना है, कोई भी कुछ यानी थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर से इस लाइन को थोड़ा सा घस लेना है, उसके बाद यहाँ पे सोल्डर कर देना है, क्योंकि यहाँ पे जो लाइन है बोर्ड थोड़ा सा क्रैक हो चुके हैं। तो देखिए मैं जैसे आप कर रहा हूँ, बस आपको ऐसे ही करना है काम। अगर आप चाहें तो वायर भी कनेक्शन कर सकते हैं, लेकिन वायर कनेक्शन करने से क्या होता है, वायर अगर आप कनेक्शन करेंगे तो थोड़ा सा वो देखने में ख़राब ही लगेगा। बस कोई बात नहीं है, देखने में ख़राब ही है, इतना ही है। और अगर आप ऐसे करते हैं तो एक काम जो है बहुत देखने में भी अच्छा लगेगा। अगर लॉन्ग डिस्टेंस हो जाते हैं, जो क्रैक होने का क्रैक होता है बोर्ड, अगर लॉन्ग डिस्टेंस हो जाते हैं तो उस टाइम पे आप लोग वायर यूज कीजिएगा। लेकिन अगर थोड़ा सा हो जाए, यानी पास में ही, नज़दीक जो बोलते हैं, ऐसी कंडीशन अगर हो जाए तो आपको करना है डायरेक्टली आपको थोड़ा सा वो जो यानी ऊपर वाले जो कवर होते हैं उसको घिस के उठा देना है, उसके बाद सोल्डर करना है। तो देखिए मैं इस यहाँ पे सोल्डर कर दूंगा, बहुत अच्छा से सोल्डर हो रहा है। तो सोल्डर कर लेता हूँ। यहाँ पे टोटल दो तीन इंच, दो इंच तक बोर्ड जो है क्रैक हो चुके हैं। तो जिस जिस पॉइंट क्रैक हो चुका है आपको अच्छा से देख लेना है और उस जगह पे आपको सोल्डर करना है। हालांकि ये जो लाइन है यानी वर्टिकल आईसी का जो ए पिन है ना, जिसमें सप्लाई इनपुट हो रहा है, तो यहाँ पे जो है लाइन थोड़ा सा शोल्डर नहीं ले रहा है, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ। अगर नहीं लेगा तो आपको काम करना है कि एक वायर लास्ट में वायर लगा देना है। तो देख रहा हूँ ले रहा है और यहाँ पे थोड़ा सा ज्वाइन हो चुका है, इसको भी डिस्कनेक्ट कर देना है। और एक बार आप लोग अगर ऐसी कंडीशन होता है कि बहुत ही नज़दीक में दो तीन क्रैक हो चुके हैं और उसको आप सोल्डर कर रहे हैं, तो लाइन देने से पहले आपको एक बार मल्टीमीटर को बी रेंज पे रख के शॉर्ट चेक कर लेना है कि शॉर्ट है क्या नहीं है, क्योंकि अगर शॉर्ट होता, शॉर्ट हो जाएगा और आप अगर लाइन डायरेक्ट दीजिएगा तो आगे और भी कंपोनेंट्स ख़राब हो सकता है। इसलिए आपका थोड़ा सा जो सावधानी है आपके आगे जो काम करने का, यानी बहुत सुविधा हो जाएगा आपका। तो देखिए यहाँ पे मैं मल्टीमीटर को बीप रेंज पे रखकर इसका क्वांटिटी मेजर कर लेता हूँ कि शॉर्ट बता रहा है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे लाइन जो है बिल्कुल अभी कनेक्ट हो चुके हैं, यानी सोल्डर कंप्लीट हो चुका है। अभी जो है वोल्टेज जाएगा, बाईपास हो जाएगा। और इसके आगे पीछे जो लाइन है उस लाइन को भी आपको चेक कर लेना है। तो अभी मैं इस पे लाइन दूंगा, यानी सेट पे पावर ऑन करूंगा और करने के बाद वोल्टेज मेजर करूंगा। तो देखिए सेट पे लाइन दे दिया और अभी मैं वोल्टेज मेजर करूंगा। तो देखिए first time five point, five point seven nine तक वोल्टेज दिख रहा था, अभी देखिए जीरो पॉइंट एट जो सिग्नल वोल्टेज है। तो वो वोल्टेज जो सिग्नल वोल्टेज है वो वोल्टेज अभी जीरो पॉइंट एट हो चुका है, जो होना ज़रूरी है, यानी यही वोल्टेज होगा। और सप्लाई वोल्टेज देख सकते हैं आप लोग, सप्लाई वोल्टेज जितना था उतना ही है, कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है। बस मिडिल पिन का जो वोल्टेज होता है, यानी नेगेटिव वोल्टेज जहाँ पे मिलता है इस जगह पे देखिए ये वोल्टेज भी थोड़ा सा डाउन हुआ है, यानी दो वोल्ट तक। पहले चौदह वोल्ट दिख रहा था, अभी बारह वोल्ट पॉइंट नाइन दिख रहा है। लेकिन ये जो वोल्टेज है ना सिग्नल वोल्टेज, ये वोल्टेज जीरो पॉइंट एट हो चुका है, यानी अभी अच्छा हो चुका है जितना होना चाहिए। पहले क्या हुआ था, पहले लाइन क्रैक था इसलिए फाइव वोल्ट दिख रहा था। तो दोस्तों ये जो काम है बिल्कुल हो चुका है वोल्टेज का, वोल्टेज कंफर्म है। देख लेते हैं आगे स्क्रीन इसका कैसा है। स्क्रीन देख के ही पता चल जाएगा कि स्क्रीन का हालात क्या है। तो देखिए यहाँ पे टोटली ब्लू बैक स्क्रीन आ चुका है। मैं पावर ऑन करके फिर से ऑन करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देखिए तो यहाँ पे देखिए ऑस्कर लिखा आ चुका है और ब्लू बैक स्क्रीन आ चुका है। हालांकि यहाँ पे थोड़ा सा मैग्नेट है, लेकिन ए वी टू लिखा आ चुका है। तो दोस्तों बस इसका जो, अ, इसका जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों देखते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो।